हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आई एम वेरी श्योर आप सब बेहतरीन हैं। आप बहुत सारे बच्चे जो हैं, बहुत सारे बच्चे CS कर रहे हैं, ठीक है, यस, सो CS कर रहे हैं और CS के साथ में वो सोचते हैं कि अगर हमको कुछ एडिशनल करना है तो हम एलएलबी कर लेते हैं। और बच्चों मैं हमेशा कहता हूं कि ये बेहतरीन कॉम्बिनेशन है, CS प्लस एलएलबी, ठीक है। उसके बाद कई लोग बोलते हैं कि सर एक और कोर्स है, एलएलबी करने के बाद क्या हम मास्टर ऑफ बिजनेस लॉस कर लें या फिर एलएलएम कर लें। यहां पे अगर आपका कोर्स, अगर आपने CS किया है तो आपको अगर ये दो कोर्स करने हैं तो आप कर सकते हैं डेफिनेटली, क्योंकि एजुकेशन तो हमेशा ही अच्छा है और you know अगर हम जॉब करते करते ये भी एडिशनल कोर्सेज कर लेते हैं तो हमारे लिए काफी अच्छा है, ठीक है। क्योंकि बड़ी-बड़ी कंपनी के अगर हम कंपनी सेक्रेटरीज देखें, ऐसे कंपनी सेक्रेटरीज देखें जिन्होंने सच में बहुत ज्यादा तरक्की की है, तो उनके पास लॉ की ही फील्ड में बहुत सारी डिग्रीज हैं। अब बच्चों, अब इसमें एक चीज याद रखना, आपने CS कर लिया है, CS के साथ एलएलबी कर लिया है, तो आपका पैकेज बहुत बेहतरीन होगा। Over the period of time आपको बेहतरीन पैकेज मिलेगा, सब कुछ बेहतरीन होगा। ये डिग्रीज का फायदा क्या है अगर हम एडिशनल डिग्रीज लेते हैं? और बच्चों ये डिग्री आपको ऐसा नहीं कि CS के बाद आपने एलएलबी किया उसके दो साल के अंदर तुमको ये स्टार्ट करना है। आपके पास 40-45 साल की एज है, मतलब आप टारगेट रख लो कि 25 साल तक मेरे पास CS प्लस एलएलबी या 30 साल तक मेरे पास CS प्लस एलएलबी होना चाहिए, 40 की एज तक मेरे पास ये दो कोर्सेज होने चाहिए। उसके बाद अगर आपको ये दोनों नहीं करना है, एक और चीज, क्योंकि बच्चों आजकल कंपनी सेक्रेटरीज आपको पता है कि हम लोग के एमपीज हैं, तो जैसे आप किसी प्रिंसिपल कंपनी के, किसी मेन कंपनी के आप क्या रहते हैं, किसी मेन कंपनी के आप CS रहते हैं, और यस आप मेन कंपनी के CS हैं। हो सकता है उस कंपनी की, उस कंपनी की कोई सब्सिडरी कंपनी हो, कोई बेहतरीन ग्रुप कंपनी हो, और उसका आपको सीईओ अपॉइंट कर दिया जाए, मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट कर दिया जाए, डायरेक्टर अपॉइंट कर दिया जाए, तो इस केस में यह देखना होता है कि भाई आपके पास वो मैनेजरियल कुशलता है या नहीं है। तो इसीलिए मैंने बहुत सारी, बहुत सारे कंपनी सेक्रेटरीज के प्रोफाइल देखे, जैसे कि, आ, मिसाल के तौर पे, आ, आईसीआईसीआई बैंक के जो, आ, company secretary हैं वो आईसीआईसीआई बैंक के company secretary हैं और आईसीआई, आईसीआईसीआई ट्रस्टीशिप सर्विसेज लिमिटेड के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं, ठीक है। अब ये भी जरूरी नहीं है कि अगर आपको डायरेक्टर बनना है तो आपके पास कोई मैनेजरियल डिग्री या मैनेजमेंट की डिग्री होनी चाहिए, बट बच्चों मैं आप सबको एक लॉन्ग टर्म का गोल बता रहा हूं। सो आप CS प्लस एलएलबी ये दो कोर्सेज तो डेफिनेटली कीजिए। ये मतलब मैं CS के साथ आपने एलएलबी किया तो अच्छा है। कई बच्चे बोलते हैं कि नहीं सर हमको CS के साथ एलएलबी नहीं करना है, तो आप मत कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। बट मैं हमेशा सजेशन देता हूं कि CS के साथ एलएलबी कर लीजिए, क्योंकि मैंने बहुत सारी गवर्नमेंट की पोस्टिंग और बहुत सारे अलग-अलग जगहों पे देखा है एलएलबी होता है तो एक एडिशनल बेनिफिट मिलता है। और कोई ऐसा तो है नहीं कि एलएलबी आपको पहाड़ तोड़ के मिलने वाला है, आसानी से मिल जाता है अगर आपने CS किया तो।
दूसरी चीज, एमबीएल एलएलएम आप कर सकते हो, बहुत अच्छी बात है, सस्ते में अगर हो जाए, कोई डिस्टेंस लर्निंग वगैरह के थ्रू हो जाए, आप वो कर सकते हो। अदरवाइज आप जिस कंपनी में जॉब करते हैं, जिस कंपनी में आप जॉब करते हैं उस कंपनी की पॉलिसी होती है। जैसे मक्वायरी में जब मैं इंटरव्यू के लिए गया था तो उन्होंने मुझे बताया था कि हमारी पॉलिसी है कि अगर आपने हमारे यहाँ पे तीन साल, आ, फाइव इयर्स, अगर आपने हमारे यहाँ फाइव इयर्स काम कर लिया और आप एक लेवल, जो CS का लेवल होता है जनरली हायर लेवल पे आता है, तो हम आपको, आ, आपका जो एग्जीक्यूटिव एमबीए है उसको हम स्पॉन्सर कर देंगे, तो आप वर्ल्ड की टॉप ट्वेंटी, टॉप फिफ्टी यूनिवर्सिटी से कर सकते हैं। आपको जीमैट वगैरह क्लियर करना होगा उसके लिए, और वो भी क्लियर हो जाता है क्योंकि जब हम बताते हैं कि हम किसी कंपनी में CS की तरह काम कर रहे हैं तो हमको उसमें एडिशनल पॉइंट्स मिलते हैं। ठीक है। सो बच्चों, तो अब जैसे आप, अगर आपने एक वीडियो देखा हो, नहीं देखा हो तो प्लीज आप वो वीडियो देखिए। टाटा स्टील के company secretary, आईसीआईसीआई बैंक के company secretary, जितने भी टॉप ग्रुप के टॉप कंपनीज के कंपनी सेक्रेटरीज हैं, इन सब के पास Stanford, Wharton, Harvard, London School of Economics, London Business School, इन सब लोगों ने कहीं ना कहीं वहाँ से क्या किया हुआ है, एक एमबीए या फिर मास्टर्स ऑफ बिजनेस मैनेजमेंट किया हुआ है। सब लोगों के साथ ये कॉमन चीजें हैं। तो बच्चों मुझे एक चीज बताइए, और ये चीजें मैं आपको बता रहा हूं, ये चीज मैं आपको, अगर आपको एमबीएल वगैरह करना है तो आप उसके साथ में कर लीजिए या फिर अलग से कर लीजिए। और इसका जो एमबीए होता है थोड़ा महँगा होता है, आई थिंक चालीस पचास लाख रुपए, साठ लाख रुपए का खर्चा होता है, बट ये सारा कॉस्ट जो है वो कंपनी बियर करती है। आपको कंपनी के साथ एक बॉन्ड कर साइन करना होता है कि ये करने के बाद आप पांच साल कंपनी नहीं छोड़ेंगे या दस साल कंपनी नहीं छोड़ेंगे, what ever the bond में भी, ठीक है। और उस बॉन्ड के अंदर भी क्लॉजेज होते हैं कि अगर आपको छोड़ना है तो आप पच्चीस लाख रुपए दे दीजिए और छोड़ दी, छोड़ सकते हैं, वो क्लॉज को तोड़ सकते हैं, ऐसा भी होता है। सो, मैं आपसे चाहता हूं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो ये वीडियो देखेंगे वो CS के स्टूडेंट होंगे, ठीक है, वो CS के क्या होंगे, स्टूडेंट होंगे। तो बच्चों मैं चाहता हूं कि इंस्टेड ऑफ यू नो कि हम सिर्फ ये सोचें कि काम करते रहें, काम करते रहें, ये सब करने से बच्चों आप जब जॉब स्विच करेंगे तो फॉर एग्जांपल अगर मान लो किसी कंपनी में रहते रहते आपने एमबीए कर लिया वॉर्टन से या किसी बड़े स्कूल से, बॉस्टन से कर लिया, जब आप जॉब स्विच करेंगे ना तो मेरा यकीन मानिए आपको कम से कम दो से तीन गुना पैकेज मिलेगा, ठीक है। इसलिए CS करने के बाद भी शांत मत बैठिए, लॉ की फील्ड में काफी ज्यादा अनुभव लीजिए, काफी अच्छे से काम कीजिए, और इन फील्ड से, यहां से आप क्या कर सकते हैं बच्चों, यहां से आप क्या कर सकते हैं, एमबीए कर सकते हैं, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। और ये एमबीए आपको खुद नहीं करना है, ये एमबीए जिस कंपनी में आप काम करते हैं उन कंपनीज के कुछ क्राइटेरिया होते हैं, अगर आपने वो क्राइटेरियाज मीट कर दिए तो आप वहां से एमबीए करेंगे। सो मैं चाहता हूं कि इस चीज को भी आप अपना एक गोल मान के रखें, ठीक है। Thank you so much, God bless you.